Everyone welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है what they love about your personality. वो जो है आपकी Personality के बारे में क्या पसंद करते हैं। ये एक 18 प्लस रीडिंग है। अगर आप 18 प्लस नहीं हैं तो आप इस रीडिंग को ना देखें। यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप स्ट्रॉबेरी से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप हार्ट बीट से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने स्ट्रॉबेरी को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं वो आपके बारे में क्या पसंद करते हैं। कार्ड है फोर ऑफ कॉइन्स, नेक्स्ट आ रहा है the fool, कुछ और कार्ड्स भी दिखाती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स। ओके, तो पहले मैं आपको जनरल एनर्जी बता देती हूँ, उसके बाद कुछ और कार्ड्स भी देखेंगे। तो यहाँ पर जो है टॉरस एनर्जी है, यहाँ पर एक्वेरियस एनर्जी है, जेमिना एनर्जी है, एरीज है और कैंसर एनर्जी भी है, पाइसिस एनर्जी भी है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना, कोई भी पर्सन जो आपको पसंद करता है वो इसलिए भी पसंद करता है क्योंकि आप काफ़ी हद तक स्टेबल हो, सिक्योर हो, आप एक फैमिली बनाने वाले इंसान हो, आप एक फैमिली ओरिएंटेड पर्सन हो। आप ऐसे नहीं हो कि विशी वॉशी हो, इधर भी गए उधर भी गए, ऐसा नहीं है आपका। जिसको कमिटमेंट दी या जिसको डिवोटी बनाया या जिसको डिवोशन दिया तो फिर वो डिवोशन ही रहेगा। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है, आपको उसी तरीके से जो है बिहेव करना पड़ता है और आप करवाना भी उसी तरीके से चाहते हो कि अगर आप किसी को अपने आप को दे रहे हो या सरेंडर कर रहे हो तो उससे भी वही चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा फूल का कार्ड है। फूल जो है एक्वेरियस एनर्जी को दिखाता है। यहाँ पर जो है आप काफ़ी ज़्यादा एम्बिशियस हो और एक यूनिक कैरेक्टर हो। अब यूनिक कैरेक्टर जो है वो ये चीज़ है कि आप में ऐसी खूबियां हैं जो ज़्यादातर लोगों में नहीं होती। आप एक मल्टी टैलेंटेड या मल्टी फैसेटेड पर्सन हो गए, आपने अपनी लाइफ में बहुत कुछ सीखा है। ज़रूरी नहीं कि उसका कोर्स ही किया हो, लेकिन आपने अपनी लाइफ के लेसन से बहुत कुछ सीखा है और आप उस चीज़ को बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से इनकॉर्पोरेट भी करते हो और विजडम जो है वो आगे लेकर चलते हो। आपको हो सकता है कि फ़िश खाना बहुत ज़्यादा पसंद हो, हालांकि सब लोगों से रेजोनेट नहीं करेगा। अगर आप नॉन वेज हैं और नॉन वेज में फ़िश खाना पसंद करते हैं तो हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो, हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा। और ये चीज़ जो है वो आपके बालों को बहुत ज़्यादा अच्छा बनाती है, जो मतलब होते हैं कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं फिश में, तो वो चीज़ जो है वो आपकी स्किन को और आपकी जो कलर कॉम्प्लेक्शन है और जो हेयर है उसको बहुत ज़्यादा अच्छा बनाती है और इस वजह से भी वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हो सकता है इन्हें भी जो है फिश खाना पसंद हो, हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ सॉर्ड्स है। टू ऑफ सॉर्ड्स जो है ऐसी एनर्जी है कि आप अपने आप को गार्ड करके रखते हो, प्रोटेक्टेड रखते हो, मिस्टीरियसनेस है। ये चीज़ नहीं है आपके बारे में जो है इन्फॉर्मेशन निकाल पाना बड़ा कठिन है और।
आप अपनी जो इंट्यूशन है या जो इनर वॉइस है उसके ऊपर काम करना ज़्यादा पसंद करते हो। आपकी जो ज़िंदगी है वो खुली किताब नहीं है और आप बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हो और एक रिस्पेक्टफुल वे में जो है चलते हो। तो आपसे जो है वो तमीज़ से ही बात करनी पड़ती है। आप ऐसे नहीं कि कोई भी कुछ भी कह देगा तो आप जो है वो तमीज़ से बात अ, मतलब जो बदतमीज़ी कर रहा है तो आप उससे बात कर लोगे, आप हेलो भी नहीं कहोगे। तो इस तरीके की एनर्जी है, एक एटीट्यूड है, एक हाई स्टैंडर्ड वाला एटीट्यूड है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स है। किंग ऑफ वॉन्ड्स जो है वो ये एनर्जी है कि अ, एक प्रैक्टिकल तरीके की अप्रोच है लाइफ में और उसको एक्सेप्ट भी करना है और लाइफ उससे क्रिएट करनी है। तो आपकी ऐसी एनर्जी है। आप दिखने में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल या अट्रैक्टिव होंगे, जो भी आपका जेंडर हो, आप जिस तरीके भी कपड़े पहनते हो या जो भी आप अटायर या ड्रेसिंग सेंस है आपका, वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होगा। आपको प्रिंटेड कपड़े पहनना पसंद होगा। अब अलग-अलग तरीके के प्रिंट आते हैं, इस तरीके की एनर्जी है, लेकिन आपको बहुत बहुत ज़्यादा मतलब वाइब्रेंट तरीके की Personality आपकी देखी जाती होगी जिसमें हर तरीके का एक कह सकते हैं चार्म है या ये कह सकते हैं कि एक खुशी है, तो वो चीज़ है यहाँ पे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स है। सिक्स ऑफ कप्स जो है आपसे लोग जल्दी अटैच होते होंगे, फीलिंग्स जो है वो आपके लिए रखते होंगे। आपके एक इनोसेंस या एंजलिक जो है आपका चेहरा होगा और उससे बहुत लोग जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे। लेकिन अंदर से जो है आप ऐसे हो कि आ, मतलब बिल्कुल ऑपोजिट। जैसे मान लो एक एग्जांपल देती हूँ कि अगर आपका एंजलिक चेहरा है तो आप हेल्पफुल हो, काइंड हो, अच्छे हो, सब कुछ है। लेकिन अंदर से जैसे लोग बाहर से ऐसे सोचेंगे कि आपको जो है वो बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है अबाउट जो है एडल्ट लाइफ या इस तरीके की चीज़, लेकिन आपको नॉलेज है। और एक ऐसी नॉलेज नहीं कि अधकचरी नॉलेज है, नहीं, प्रॉपरली नॉलेज है। तो आपके जो थॉट्स हैं वो बहुत ज़्यादा वाइल्डर होंगे और लोगों को ऐसा लगता होगा कि आपको कुछ भी इस बारे में नहीं पता है। तो इस तरीके की एनर्जी है, इसी तरीके की मिस्टीरियसनेस को ये पर्सन और ज़्यादा जो है प्रेफर करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा एक हाई पेडेस्टल पे देखते हैं। कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। तो पहला आ रहा है टू ऑफ कप्स। तो आप एक सोलमेट के तरीके से है, जो भी आपके पास आता है या आपकी एनर्जी में आता है वो आपसे प्यार करता है। नेक्स्ट आ रहा है फूल का कार्ड है, इक्वेरियस एनर्जी है। आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ते जाते हो, चाहे कोई लोग आपका साथ दें या ना दें। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। और ये नहीं है कि आप उनको छोड़कर जा रहे हो, अगर वो आपके साथ चलना चाहते हैं तो ज़रूर चले, लेकिन आपको अपना रास्ता पता है। अगर वो आपके साथ रास्ते में नहीं आ सकते हैं या लाइफ में नहीं आ सकते हैं तो फिर आप उन्हें पीछे छोड़ देते हो, आप जो है फिर उनकी चिंता नहीं करोगे। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स है। आपकी Personality में वो ये पसंद करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा स्टेबल हो, बहुत ज़्यादा स्टेबल हो। आपके जो नेचर है वो इतना ज़्यादा स्टेबल है कि आपको कोई इन्फ्लुएंस भी करना चाहे तो भी आप किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं आओगे। तो आपको ये नॉलेज क्यों है या किस वजह से है लोगों को नहीं समझ आता, लेकिन आपके पास एक स्पिरिचुअल विजडम है। आप अपने फादर के प्रति या फैमिली मेंबर्स के या स्पाउस के प्रति बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होंगे। तो ये Personality में जो है पसंद करते हैं। फिजिकल Personality की भी अभी मैं बात करती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फिर से हायरोफेंट आया है, फिर से हायरोफेंट है और यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स भी है। तो जो आपका एक रिलेशनशिप है, जो प्राइवेट रिलेशनशिप है, ये पर्सन तो पसंद करते ही आपकी Personality. अगर आप एक मैन हो तो आप एक थोड़ी हेवियर बिल्ड बिल्ड के हो सकते हो, या अगर एथलेटिक बॉडी भी है उसके बावजूद आपकी मसल्स अच्छी होंगी तो आप लंबे चौड़े दिखते होंगे। और अगर आप फीमेल हैं तो भी जो है आपकी वलप्चुअस बॉडी होगी या थोड़ी हेवियर साइड या प्लस साइज में होगी, जिसको वो एज्यूम करते हैं कि आपको जो है थोड़े से उस तरीके के कपड़ों में एज्यूम करना पसंद करते हैं। तो ये भी Personality में पसंद है, लेकिन उनको मालूम है कि आपका ये जो रूप है या जो भी आपकी ये साइड है या वाइल्डर साइड है वो सिर्फ और सिर्फ आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ को ही दिखेगी, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इस चीज़ के प्रोटेक्टिव हो कि आप किसके साथ इस लेवल पे खुल रहे हो और आपको ये मालूम है कि लाइफ में क्या होता है या लोग जो है वो किस तरीके का डिसएडवांटेज लेते हैं। तो आप भली, भली बात ही जो है वो बहुत ज़्यादा समझदार हो और मुझे यहाँ पे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिसके साथ भी आपका लव मेकिंग है तो फिर वो जो है बहुत ही ज़्यादा पैशनेट चीज़ है और आप लोग खुशी जो है वो महसूस कर पाओगे। तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और मैसेजेस कि वो किस तरीके के आपके लिए ड्रीम्स रखते हैं। तो पहला आ रहा है nourish, let me feed you, love you, fulfil you, give you what you need. तो जो भी आपकी नीड्स हैं उसको जो है वो नरिशमेंट देना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है morning love making is at another level. Next आ रहा है आपके लिए grabbing, hold on tight, it's gonna be rough ride. तो यहाँ पे ग्रैबिंग हो रही है, एक दूसरे को जो है फिजिकली जो है वो एक इलेबोरेशन या कह सकते हैं एक्सप्लोरेशन करने की इच्छा है। नेक्स्ट आ रहा है I check on you from afar as well as pretty closely. Next आ रहा है यहाँ पे I want commitment from you, I want to play with my kids in front of you. तो एक कमिटमेंट वाली सिचुएशन है, एक फैमिली वाली सिचुएशन है, किड्स बनाने की इच्छा है। तो यहाँ पे इस तरीके की इच्छा है। नेक्स्ट देख लेते हैं ऐसी एक स्विंग। तो यहाँ पे स्विंग के ऊपर जो है इस तरीके की चीज करने की इच्छा है। नेक्स्ट आ रहा है I want you in so many ways that I can't even put into words. तो वो जो है आपको इस लेवल तक जानना चाहते हैं, पहचानना चाहते हैं कि वो जो है शब्दों में भी नहीं बता सकते। नेक्स्ट आ रहा है we must understand Kama Sutra and that art. और नेक्स्ट आ रहा है फ्रॉम बैक लव मेकिंग, तो उस तरीके से भी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है go for a quickie, thinking about your lips, तो उनको लिप्स जो है वो आपके बहुत ज़्यादा पसंद होंगे। नेक्स्ट आ रहा है my queen controls my zipper. Next आ रहा है I find you incredibly attractive, I love I love when you tell me I am yours. तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद है जब आप ये कहते हो कि वो आप उनके हो। नेक्स्ट आ रहा है every time I see you I fall in love all over again. तो वो जब भी आपको देखते हैं तो वो उसी तरीके से फीलिंग ले आते हैं। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
यहाँ पे टी एंड केटली आई है, यहाँ पे जो है डायनासोर आया। ये पास्ट लाइफ का जो है वो लव है और इस तरीके का लव जो है वो यूजुअली सबको नहीं मिलता है और जिनका भी सोल कनेक्शन होता है उन्हीं को होता है। तो ये टेलीपैथिक तरीके का कनेक्शन है और यहाँ पे की एंड टी एंड केटली भी आई है तो आपको चाय कॉफ़ी या इस तरीके का कंफर्टेबलनेस रहेगा जो आप लोग एक दूसरे के साथ इतने ज़्यादा कंफर्ट लेवल में आ जाओगे कि आपको कोई हेजिटेशन नहीं रहने वाली। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ लव सॉन्ग। तो पहला आ रहा है मैरी एलेक्स जी का, पिरामिड्स फ्रैंक ओशन का, बिलोंग विद you Nilofar याना का। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की फीलिंग्स जो है वो आपके लिए रखेंगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. To अगर आपने हार्ट बीट को चूज़ किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आपकी Personality को वो पसंद करते हैं। The world. Next आ रहा है किंग ऑफ पेंटिकल्स। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कॉइन्स। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ सॉर्ड्स। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पे जो है टॉरस एनर्जी है, केप्रिकॉन की एनर्जी है, लीब्रा एनर्जी है, इक्वेरियस एनर्जी है और थ्री ऑफ वॉन्ड्स है। यहाँ पे सजिटेरियस की एनर्जी भी है यहाँ पर। तो वो आपकी Personality में जो है वो ये एक स्टेबिलिटी या कह सकते हैं नरिशमेंट, लोगों को गिविंग देना, लोगों को देना, मतलब लोगों की हेल्प करना, चाहे कोई मदद करे या ना करे, लेकिन आप जो भी कर सकते हो उस पर्टिकुलर मोमेंट पे आप कर पाते हो, तो उस तरीके से है। नेक्स्ट है कि आपको घूमना फिरना बहुत ज़्यादा पसंद होगा, एडवेंचर बहुत ज़्यादा पसंद होगा, आपकी जो इच्छाएँ हैं वो बहुत सारी हैं और आपको बहुत सारे टैलेंट्स भी आते होंगे। आप एम्बिशियस बहुत ज़्यादा हो और आप अपनी लर्निंग कैपेसिटी से बहुत तेज़ी से जो है वो लर्न करते होगे, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। तो हो सकता है जैसे मान लो आपने मुश्किल से पंद्रह दिन या बीस दिन जो है किसी चीज़ पे काम किया और वो जो है आपको स्किल आ गया और आप उसे बहुत परफेक्शन से कर पाते होगे। तो इस तरीके की एनर्जी है और ये पर्सन जो है आपकी Personality में ये चीज़ भी पसंद करते हैं। उन्हें ये पसंद है कि आपने इतना घूमा है या बाहर गए हो या फॉरेन कंट्री गए हो, चाहे अपनी कंट्री में घूमे हो, आप पे कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है, आपकी लैंग्वेज पे कमांड ज़्यादा है, आप लोगों से बातचीत कर पाते हो, बहुत खुशी से कर पाते हो और इस तरीके से करते हो कि आपको अपनी लाइफ बिल्ड करनी आती है। तो ये चीज़ है यहाँ पे। यहाँ पे ये भी चीज़ है कि आपको जो है पेट बहुत ज़्यादा पसंद होगा, आपका अपना पेट हो सकता है या फिर एनिमल्स या नेचर आपको बहुत ज़्यादा पसंद होंगे। तो कुछ इस तरीके की चीज़ है। आप लोगों के ऊपर नज़र रखते होगे, नज़र इन सेंस में कि लोगों के क्या हाव भाव हैं या क्या उनकी एक्सपेक्टेशंस है या क्या वो लाइफ में कर पा रहे हैं और आप कहाँ पे हो। तो आपका जो ग्राफ है कैरियर का या लाइफ का वो जो है ऊंचा होना चाहिए। हालांकि आप ज़्यादा अपने आप को जो है उनसे कंपैरिजन नहीं करते होगे, उसके बावजूद जो है आप सक्सेसफुल होते जाते हो। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कप्स। तो आपको वो जब भी देखते हैं तो एक इमोशनल फुलफिलमेंट यहाँ पे मिलती है। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स।
नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स। नेक्स्ट है यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट है यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो आप चाहे मैन हो चाहे वुमेन हो, आपको जो है वर्शिप करने की ज़रूरत है, मतलब वर्शिप ही किया जाएगा तभी जो है आपके साथ रहा जा सकता है। तो आपके हाई स्टैंडर्ड्स हैं और आपकी जो आ, खुशी का जो पैमाना है या ये कह सकते हैं कि जो Personality है वो इस तरीके की है, आप खुशी महसूस करते हो और आप खुशी देना भी चाहते हो। लेकिन एक फायरी टेम्परामेंट भी है, एक सेक्सीनेस है जो आप दोनों के बीच में ही रहती है और उस पैशन को इंजॉयमेंट में क्रिएट करते हो, तो प्लेजर जो है वो एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा है और इस चीज़ को आप दोनों ही इंजॉय करते हो। आपका जो मोमेंट्स हैं जो वो आपकी Personality में पसंद करते हैं कि आपके साथ अगर कोई मूवमेंट होता भी है, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप में है, तो वो मूवमेंट जो है वो काफ़ी हद तक प्राइवेट है, किसी और को नहीं पता है कि क्या हुआ है, कैसे हुआ है, क्यों हुआ है, लेकिन वो जो है काफ़ी हद तक प्राइवेट मूवमेंट्स हैं और ऐसे मूवमेंट्स में जो है वो आपको वर्शिप करते हैं और वर्शिप ही चाहते हैं या चाहती हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। आप वलप्चुअस बॉडी ज़रूर होगी, कर्वेशियस होंगी अगर आप एक वुमेन हैं, और अगर आप एक मैन हैं तो भी जो है आपको उनको प्लेजरेबल फील करवाना वो चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। यहाँ पे आ रहा है I am yours forever, no refunds, returns और एक्सचेंज। नेक्स्ट आ रहा है राइड my face. Next आ रहा है lay down and spread your legs, let me take control. तो वो जो है वो ये चीज़ें चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है come over to my place, watch movies with me. तो वो जो है ये भी चाहते हैं कि आपके साथ मूवीज देखें या एक इमोशनल बॉन्डिंग जो है वो क्रिएट कर पाएँ। नेक्स्ट आ रहा है and I kissed her, I kissed her mouth, ear, shoulders. तो वो जो है आपको किसिंग करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है I love how you seduce me with your daring lingerie. Next आ रहा है making you H O R N Y, making you smile are my two favourite things. Next आ रहा है I have never been this wet before my love. Next आ रहा है you are the one I want you, I want to know your dirtiest fantasies. Next आ रहा है I am not wearing inner wear today, let's make pleasure. Sleeping alone is a waste of my sexual talent. Next आ रहा है your wish is my command. Every girl needs a good tongue massage. और नेक्स्ट आ रहा है I want to write poems on your skin with my lips. Next आ रहा है अनड्रेस मी स्लोली। और नेक्स्ट आ रहा है why are you so sexy. तो उनको ऐसा लगता है कि आप इतने सेक्सी क्यों हो। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
व्हील ऑफ फॉर्चून आया, यहाँ पे वायलन आया है और यहाँ पे पगमार्क आया। तो यहाँ पे पेट की बहुत ज़्यादा एनर्जी है, तो हो सकता है आ, आ, ये जो है पर्सन, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपका ऑलरेडी इनसे रिलेशनशिप है, हालांकि सबसे रेजोनेट नहीं करेगा। तो अगर रिलेशनशिप है तो वो जो है पेट के, पेट भी जो है वो जानता है कि आप लोगों में किस तरीके की बॉन्डिंग है। यहाँ पे वायलन आया है तो आप लोग म्यूजिक जो है वो स्टार्ट करके या इस तरीके के मूवमेंट्स में आना चाहोगे। नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून है, तो डेस्टिनी आपकी है, व्हील आपका है, आपको फॉर्चून क्रिएट करना है और इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। तो चलिए देखते हैं love song. I put a spell on you, Nina Simone का। नेक्स्ट आ रहा है नो डिगिटी, ब्लैक स्ट्रीट का, और नेक्स्ट आ रहा है हेलो अर्का बादू का। तो इस तरीके के लव सॉन्ग जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं, प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.